हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Govt Post में। दोस्तों यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 की कंप्लीट जानकारी के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए बेल आइकन को प्रेस करें ऑल करके, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस, लेटेस्ट नोटिफिकेशन और साथ ही साथ लाइव क्लास के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल पाए। हमारे यहाँ क्लासें मॉर्निंग में करवाई जा रही हैं, जिसमें मॉडल पेपर आपके करवाए जा रहे हैं। तो पहली क्लास जो आपकी होती है वो ग्यारह बजे मॉर्निंग और दूसरी क्लास जो होती है ये आपकी बारह बजे दोपहर में स्टार्ट होती है। ये दो क्लासें हैं, रेगुलर आपकी क्लास चल रही है, आप लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आते हैं, देखेंगे भाई प्रवेश पत्र आपके कब से जारी हो जाएंगे, परिणाम कब जारी होंगे पेपर होने के बाद में, और बात करेंगे काउंसलिंग। देखिए सभी को पता है कि आपकी जो डेट है वो उनतीस जुलाई रखी गई है एग्ज़ाम की, ठीक है ना, सभी को पता है। अच्छा, तो बात ही करने वाले थे कि प्रवेश पत्र कब जारी हो जाएंगे, परिणाम कब जारी होगा, काउंसलिंग डेट सारी आ चुकी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो परीक्षा केंद्र हैं उनको लेकर के बदलाव होगा। पहले आपकी जो परीक्षा होनी थी वो तिहत्तर जिलों में होनी थी पूरे उत्तर प्रदेश के, और उसके बाद अब इन तिहत्तर जिलों में परीक्षा नहीं होगी। कितने जिलों में परीक्षा होगी तो चलिए देखेंगे इस न्यूज़ अपडेट को आज चार जुलाई, चार जुलाई की, ठीक है। चलिए तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूला करें, क्योंकि हम आपके लिए अच्छी अच्छी न्यूज़ लेकर के आते हैं और साथ ही साथ आप तक ऑथेंटिक न्यूज़ पहुंचाते हैं। और जो भी आपके लिए थोड़ी सी मेहनत करते हैं तो उसका मोटिवेशन हमें ज़रूर मिलना चाहिए भाई कि हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोग सेशन को लाइक और शेयर करें, हमें मोटिवेट करते रहें। चलिए बहुत अच्छे भाई, देखिए बीएड प्रवेश परीक्षा का कार्यक्रम किस प्रकार से रहने वाला है। अट्ठाईस अगस्त को आपका परिणाम जारी हो जाएगा, परीक्षा का जो परिणाम है, और चौदह सितंबर से काउंसलिंग आपकी शुरू हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, ये चौदह सितंबर से जो काउंसलिंग शुरू होगी, कम से कम नहीं तो ये आपका जो प्रोसेस है पूरा बीस दिन चलने वाला है, ठीक है, पंद्रह से बीस दिन लग जाएंगे। छब्बीस अक्टूबर को सीधे प्रवेश, छब्बीस अक्टूबर, अक्टूबर को सीधे प्रवेश और उन्नीस अक्टूबर से नया सत्र शुरू होगा। अब आप यहाँ पर ये कहेंगे कि छब्बीस अक्टूबर को सीधे प्रवेश और उन्नीस अक्टूबर से नया सत्र। देखिए काउंसलिंग जिस प्रकार से होती जाएगी तो काउंसलिंग के बाद में जो नया सत्र की बात यहाँ पर की जा रही है तो वो उन्नीस अक्टूबर से तो नया सत्र शुरू हो जाएगा, लेकिन जो सीटें खाली बच जाती हैं उनमें सीधा प्रवेश हो पाएगा छब्बीस अक्टूबर को, ठीक है। चलिए डेट पहले से निर्धारित कर दी गई है। अब हम लोग यहाँ पर ये देखेंगे कि जो पचास ज़िले हैं उनमें होगी बीएड की प्रवेश परीक्षा। पचास ज़िलों में बीएड की प्रवेश परीक्षा होगी। पहले तिहत्तर ज़िले में बीएड की प्रवेश परीक्षा होनी होनी थी और इसमें परीक्षा केंद्रों को लेकर के भी बदलाव किए गए थे। तो यहाँ पर दिया गया उधर लखनऊ विश्वविद्यालय कुलपति, लखनऊ विश्वविद्यालय कुल सचिव डॉक्टर विनोद कुमार सिंह के मुताबिक बीएड प्रवेश परीक्षा का अब तक प्रवेश जो है प्रवेश परीक्षा का अब प्रदेश के 50 जिलों में होगी। पहले तिहत्तर जिले में होनी थी परीक्षा, अब 5 जुलाई को केंद्रों की अंतिम सूची जारी होगी। ठीक है, तो 5 जुलाई यानी कल की डेट पे आपकी जो केंद्रों की अंतिम सूची है वो जारी कर दी जाएगी। लखनऊ विश्वविद्यालय ने अभ्यर्थियों को अपने नज़दीकी जनपद के तीन केंद्र चुनने को विकल्प दिया था। ठीक है, तो एक लाख दस हज़ार, एक लाख, बहुत ध्यान से देखिएगा, एक लाख दस हज़ार अभ्यर्थियों ने विकल्प चुने, जिसमें से आ, अगर बात करें तो टोटल विद्यार्थी जो हैं फोर पॉइंट थ्री फाइव हैं। ठीक है, मतलब चार लाख पैंतीस हज़ार, इनमें से केवल एक लाख दस हज़ार अभ्यर्थियों ने ही विकल्प में बदलाव किया। ठीक है, जो परीक्षा केंद्र उनमें चेंजमेंट किया। सभी केंद्रों केंद्रों की जो समीक्षा करने के लिए बाद जिलों की जो संख्या है वो कम की गई है। ऐसे जनपद जहां तीन से ज़्यादा केंद्र नहीं बन पा रहे हैं, समझिएगा बात को, जहां तीन से ज़्यादा केंद्र नहीं बन पा रहे उस उस जनपद या उन्हें सूची से हटा दिया गया, उस जनपद को सूची से हटा दिया गया। तो ये जानकारी के अनुसार आपको बताना है कि भाई पंद्रह जुलाई प्रवेश पत्र की बात हुई, पंद्रह जुलाई को आपके प्रवेश पत्र जारी होने की संभावना है। मतलब पंद्रह जुलाई से पहले भी चौदह जुलाई तक, चौदह चौदह जुलाई को भी जारी हो सकते हैं या फिर पंद्रह जुलाई तक प्रवेश पत्र आपके जारी हो जाएंगे। ठीक है, तो ये रही आपके सामने ऑथेंटिक न्यूज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद सभी को। वीडियो को जाते जाते लाइक और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ में। धन्यवाद।